Hey guys, welcome back to GA Crypto channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी के साथ मैं बात करूंगा रेया नेटवर्क के बारे में, जिसके अंदर अच्छा खासा पोटेंशियल है, जिसमें हम लोग यहाँ पर अगेन 4 से 5 डिजिट के बीच में प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। अगर आपने दोस्तों एथेना फाइनेंस का Airdrop अर्न करा है, अगर आपने बाउंस बेट यहाँ पर फार्म कर रहे हो उसका भी जल्दी प्रॉफिट मिलने वाला है। अगर आपने दोस्तों यहाँ पर ईथर फाइनेंस का अर्न किया है एंड आपने और भी किसी दूसरे प्रोजेक्ट में जिसके अंदर आपने डिपॉजिट किया था एंड वहाँ से आपको अच्छा Airdrop मिला है या आपने मिस कर दिया है, तो यहाँ पर दोस्तों रेया नेटवर्क एक ऐसा प्रोजेक्ट होने वाला है जिसमें हम लोग अगेन 4 से 5 डिजिट के बीच में प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं अगर आप यहाँ पर पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी को फॉलो करोगे। पहली बात दोस्तों मैं आपको बता दूँ, काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है, काफ़ी अच्छे खासे बैकर्स हैं इसके एंड यहाँ पर 16 मिलियन डॉलर से ज़्यादा का ये लोग फंड रेज कर चुके हैं। ट्विटर पर इसके बारे में आपके साथ मैंने पोस्ट शेयर करी है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को यही बोलना चाहूँगा, अगर आपने हमें ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है so make sure to follow us on Twitter. यहाँ पर रिसेंटली काफ़ी सारी अपडेट्स, इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। रिसेंटली डॉग टोकन से यहाँ पर दोस्तों प्रॉफिट मिला है। जितने भी लोगों के पास र्यून स्टोन एनएफटी है उन सभी को मल्टीपल यहाँ पर बोनस मिल रहे हैं, मल्टीपल एयरड्रॉप्स मिल रहे हैं, दो तीन हज़ार डॉलर, चार हज़ार डॉलर ऐसे करके यहाँ पर कुछ ना कुछ टोकन या एनएफटी मिल रहे हैं। एंड यहाँ पर रिसेंटली बोरपा का मीम टोकन यहाँ पर आ रहा है, बोरपा मीम टोकन एंटेंगल वालों की तरफ से है, बहुत ज़्यादा हाइप है, इसका भी हम लोगों ने यहाँ पर गिव अवे किया। तो आपने अगर हमें ट्विटर पर फॉलो नहीं किया है कर लेना दोस्तों। अगर आप गैलेक्स के टोकन होल्ड रखते हो तो यहाँ पर आप लोग स्टेकिंग कर सकते हो उनकी, और यहाँ पर जो कि फ्लेक्सिबल स्टेकिंग है, कभी भी आप विड्रॉ कर सकते हो। और 5 मिलियन डॉलर का पूल है यहाँ पर जिसमें कि रिटर्न मिलेगा in terms of Airdrop. तो इनमें देखा जाए तो कोई नुकसान नहीं है, जस्ट आपको होल्ड रखना है, आपको विड्रॉ करना है तब आप विड्रॉ कर लेना, लेकिन 7 डेज़ का कूल डाउन पीरियड रहेगा गैलेक्स के अंदर। एंड आज इस वीडियो में हम लोग दोस्तों बात करेंगे वो है यहाँ पर रेया नेटवर्क। तो रेया नेटवर्क के बारे में दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये प्रोजेक्ट ने अभी दो दिन पहले ही दो दिन पहले ही अपना कैंपेन स्टार्ट किया और 2 दिन के अंदर यहाँ पर इन लोगों को 168 मिलियन डॉलर की यहाँ पर टीवीएल यानी कि इतना डॉलर का यहाँ पर जो वैल्यू है, फंड है, वो यहाँ पर लोगों ने डिपॉजिट करके स्टेकिंग पर लगा दिया। इस प्रोजेक्ट की दोस्तों अच्छी बात क्या है, इस कैंपेन की अच्छी बात यह है, यहाँ पर जो हम डिपॉजिट करेंगे उसको हम कभी भी विड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन इनका विड्रॉ है दोस्तों वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, 2-3 दिन के अंदर स्टार्ट हो जाएगा, तो कभी भी विड्रॉ यहाँ पर कर सकते हैं। ये कैंपेन दोस्तों ओनली 15 दिन के लिए है, जैसे कि यहाँ पर बताया हुआ है 15 दिन के लिए। 2 दिन यहाँ पर ऑलरेडी हो चुके हैं, तीसरा दिन यहाँ पर चल रहा है और यहाँ पर ये 6 मई को एंड हो जाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप स्टेकिंग पर लगाओगे, अभी यहाँ पर आप डिपॉजिट करोगे तो आप यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंस पॉइंट्स को अर्न कर पाओगे। एंड यहाँ पर कमाल की बात, अभी अर्ली स्टेज के अंदर थ्री एक्स बूस्ट प्लस यहाँ पर up to ten x boost मिल रहा है, जो कि लिमिटेड टाइम के लिए है। तो मैं यही बोलूँगा, मैंने इसके अंदर स्टेकिंग की हुई है, मैंने इसके अंदर डिपॉजिट किया हुआ है, इसके अंदर कोई भी रिस्क नहीं है, कभी भी हम लोग विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अगर आप कभी भी यहाँ पर विड्रॉ करोगे, मान लीजिए आप यहाँ पर, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने सत्रह हज़ार एक्सपीरियंस पॉइंट्स अर्न कर लिए हैं, अठारह हज़ार, ठीक है। अगर मैं बीच में ही इनको विड्रॉ कर लेता हूँ तो मैंने यहाँ पर जो भी एक्सपीरियंस पॉइंट्स अर्न किए हैं वो यहाँ पर वॉश आउट हो जाएंगे। तो इनको अगर आपको Airdrop सच में फार्म करना है सीरियसली होकर तो आप तभी स्टेक करिएगा। अगर आपको सीरियसली होकर फार्म नहीं करना, आपको लगता है आपको अपने फंड्स यहाँ पर डिपॉजिट नहीं करने हैं, तो आप लोग नहीं करिएगा, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर दोस्तों बता दूँ, काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन रहते हैं कि भाई मिनिमम कितना अमाउंट यहाँ पर स्टेक करना चाहिए। दोस्तों इस प्लेटफॉर्म के अंदर मिनिमम जो डिपॉजिट रिक्वायरमेंट है वो टेन डॉलर की है, लेकिन यहाँ पर टेन डॉलर या हंड्रेड डॉलर या टू हंड्रेड डॉलर से मुझे नहीं लगता कोई भी यहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो मैं यही बोलूँगा कम से कम पाँच सौ से लेकर हज़ार डॉलर तो इसके अंदर आप लोग डिपॉजिट करिएगा अगर आप इसमें स्टेक करना चाहते हो, अगर Airdrop को फार्म करना चाहते हो। अगर आप इससे कम का सोच रहे हो तो मैं आपको बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। अगर आप सौ, दो सौ डॉलर का सोच रहे हो तो मुझे नहीं लगता इसमें ज़्यादा कुछ फ़ायदा आपको मिलेगा। पाँच सौ हज़ार डॉलर से यह है एटलीस्ट येस ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ डॉलर का Airdrop यहाँ पर मिल सकता है। बहुत शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए कैंपेन चल रहा है तो उसको ज्वाइन करने में दोस्तों कोई भी बुराई नहीं है। तो ज्वाइन करने के लिए दोस्तों करना क्या होगा, उससे पहले दोस्तों आप सभी से एक और रिक्वेस्ट यहाँ पर, अगर आपने हमें टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया है so make sure to follow us on Telegram. दोस्तों रिसेंटली टेलीग्राम एंड ट्विटर के यूज़र नेम हमने यहाँ पर चेंज करे हैं, तो GA Crypto official user name है, इसको आप लोग ध्यान से देख लीजिए। और कोई अगर यूज़र नेम आपको मिलता है तो वो ऑफिशियल नहीं है, तो इसके बारे में यहाँ पर टेलीग्राम पर भी अनाउंस किया। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसके बारे में अनाउंसमेंट की थी आपके साथ कुछ दिन पहले। तो यहाँ पर ट्विटर का, टेलीग्राम का एंड यूट्यूब का हमारे जो यूज़र नेम है दोस्तों यहाँ पर वो GA Crypto के नाम से चेंज कर दिए गए हैं, और इसको आप लोग नोटिस कर लीजिए, अच्छे से ऑब्जर्व कर लीजिए, ठीक है। तो अभी हम लोग चलते हैं कैसे ज्वाइन करना है इसके बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों सिंपली आपको Reya नेटवर्क की वेबसाइट पर आना है। Reya नेटवर्क क्या है इसके बारे में छोटा सा मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, जैसे कि आपका जो माइंड है थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा और समझ में आ जाएगा कि ये प्रोजेक्ट क्या है। दोस्तों बेसिकली एक layer two optimized modular layer two blockchain है, और ये जो ब्लॉकचेन है ये स्पेसिफिकली फोकस्ड है डेक्स के ऊपर। यानी कि रेया क्या कर रहा है, इसने अपनी खुद की ब्लॉकचेन तो लॉन्च करी है मॉड्यूलर लेयर टू। आज का ट्रेंड दोस्तों मार्केट के अंदर, क्रिप्टो मार्केट के अंदर लेयर टू के अंदर मॉड्यूलर चेन्स का बहुत ज़्यादा है, और इस बुल मार्केट के अंदर मॉड्यूलर चेन्स वाले जो प्रोजेक्ट हैं बहुत अच्छा बूम करेंगे। लेकिन यहाँ पर रेया क्या कर रहा है, मॉड्यूलर चेन तो ला ला रहा है, लेकिन साथ साथ में ये फोकस्ड है परपेचुअल डेक्स के ऊपर एंड स्पॉट डेक्स के ऊपर। अभी तो स्टार्टिंग में ये लोग अपना परपेचुअल डेक्स लॉन्च करेंगे, ठीक है, जो कि इनकी खुद की मॉड्यूलर लेयर चेन के ऊपर होगा, लेयर टू चेन के ऊपर होगा। लेकिन साथ ही साथ में आप सभी को पता है सेंट्रलाइज एक्सचेंज के ऊपर कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगा है टैक्स को लेकर के, रेगुलेशंस को लेकर के। तो आने वाले जो टाइम है दोस्तों, जितने भी मार्केट में डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज आ रहे हैं उनका बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो जितने भी अच्छे प्रोजेक्ट हैं उनको अर्ली स्टेज के अंदर ग्रैब कर लो, जिससे कि उनके टोकन जब बूम करेंगे तो बहुत तगड़ा प्रॉफिट देंगे। तो यहाँ पर होपफुली आपको Reya नेटवर्क के बारे में समझ में आ चुका है।
साथ ही साथ दोस्तों Reya नेटवर्क के बारे में ट्विटर पर आपके साथ वॉक थ्रू वीडियो शेयर किया था। अगर आपने वॉक थ्रू वीडियो नहीं देखा है तो देख सकते हैं, इसके अंदर बताया हुआ है काफ़ी अच्छी फंडिंग इन लोगों को मिली हुई है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। 16 मिलियन डॉलर का यहाँ पर दोस्तों ये फंड रेस कर चुके हैं डिफरेंट टॉप नॉच वेंचर से। तो होपफुली यहाँ पर आप इसको फार्म करो, जल्दी से जल्दी फार्म कर लो, क्योंकि लिमिटेड डेज के लिए है। और फार्म करने के लिए करना क्या है, वेबसाइट पर आना है, यहाँ पर अपने वॉलेट एड्रेस से कनेक्ट कर लेना। मैं ऑलरेडी कनेक्ट कर चुका हूँ। रिजर्व बूस्ट पर करना है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, इनका जो थ्री एक्स बूस्ट है ये लिमिटेड टाइम के लिए है, तो ये बहुत जल्दी हो सकता है कुछ दिन के अंदर ये फिनिश हो जाए रिजर्व बूस्ट, ठीक है। तो अभी इनका जो कैंपेन चल रहा है ये Sixth मई तक एक्टिव रहेगा। एंड जो लोग जितना ज़्यादा डिपॉजिट करेंगे उतना ज़्यादा यहाँ पर पॉइंट्स अर्न होंगे। सीधी सिंपल सी बात है, अगर आप ज़्यादा कर सकते हो, मिनिमम मैंने एक पाँच सौ हज़ार डॉलर बोला है, अगर आप और ज़्यादा कर सकते हो चार पाँच हज़ार डॉलर, तो कोई रिस्क नहीं है, आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो। तो जैसे कि ये मेरा दूसरा अकाउंट है और इस अकाउंट से मैं यहाँ पर 2000 USDC deposit करना चाहूँगा और इस Airdrop को फार्म करना चाहूँगा। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पर लकी रिवॉर्ड भी चल रहा है, लकी बूस्ट मिल जाएगा। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों मल्टीपल चेन्स है, ठीक है। यहाँ पर पॉलीगॉन है, ऑप्टिमिज्म है, आर्बिट्रम है। मैं यहाँ पर आर्बिट्रम चेन यूज़ करना पसंद कर रहा हूँ। आप चाहो तो पॉलीगॉन भी यूज़ कर सकते हो, ऑप्टिमिज्म भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम लोगों को सिर्फ एक ही टोकन की नीड पड़ेगी, वो पड़ेगी USDC। तो USDC token के अंदर आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ आपके पास USDC होने चाहिए, फिर आप उसको ब्रिज कर सकते हो USDT से USDC के अंदर। अगर आपको ब्रिज करना है दोस्तों तो आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने आपके साथ पोस्ट के अंदर शेयर किया हुआ है, और यहाँ पर डी ब्रिज के बारे में शेयर किया हुआ है। डी ब्रिज में दोस्तों अगर आप ब्रिज करते हो, इसका यूज़ करते हो, तो यहाँ पर आपके मल्टीपल बेनिफिट्स रहेंगे। पहली चीज़ तो यहाँ पर डी ब्रिज का खुद का पॉइंटिंग सिस्टम चल रहा है। अगर आप ब्रिज करते हो तो इसके पॉइंट्स भी अर्न होंगे और डी ब्रिज का खुद का टोकन आएगा। डेफिनेटली फंडिंग रेस की हुई है इन लोगों ने भी, इसके बारे में टेलीग्राम पर पोस्ट शेयर कर, तो टेलीग्राम पर यहाँ पर आपके साथ पोस्ट शेयर करी है। तो यहाँ पर मैंने करीब यहाँ पर 4000 के आसपास पॉइंट्स अर्न कर लिए हैं ब्रिज करके, क्योंकि मुझे जब भी ब्रिज की नीड पड़ती है मैं ऐसे ब्रिज का यूज़ करता हूँ जिनके अंदर पोटेंशियल Airdrop के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। और रिसेंटली डी ब्रिज ने पॉइंट सिस्टम यहाँ पर लाया है, तो यहाँ पर ये और भी अच्छा है, तो उसको हमें यूज़ करना चाहिए। 5.5 मिलियन डॉलर की फंडिंग ये लोग रेस कर चुके हैं अच्छे खासे वेंचर से। तो दोस्तों जब आप ब्रिज करते हो तो आप किसी भी चेन का यूज़ कर सकते हो, इथेरियम, BNB, आर्बिट्रम, किसी भी चेन से आप आर्बिट्रम चेन के अंदर ब्रिज कर सकते हो। एंड जब आप ब्रिज करोगे तो आपको USD कॉइन आर्ब वन के नाम से ये मिलेगा। इसके अंदर आपको ब्रिज करना है तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा USDC dot E token यहाँ पर मिल जाएगा, यानी कि USDC जो आर्बिट्रम के ऊपर USDC है उसका नाम डॉट ई करके कुछ इस तरीके से है। तो जितनी भी लेयर टू चेन के ऊपर USDC है उनके लास्ट में डॉट ई लगा हुआ है, यानी कि लेयर टू के ऊपर रैप्ड है ये, ठीक है। अब यहाँ पर 2000 USDC जब आपके पास आ जाएंगे, यहाँ पर आप ब्रिज कर लोगे या स्वैप कर लोगे, तो उसके बाद यहाँ पर आप अमाउंट को स्टेक कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास जितना अमाउंट है मैं यहाँ पर उसको पुट कर देता हूँ, अप्रूव कर देता हूँ। आर्बिट्रम चेन के ऊपर गैस फीस दोस्तों बहुत कम लगती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं point double zero three dollar लग रही है, तो कोई मायने नहीं रखती दोस्तों ये फीस। ईजीली हम लोग यहाँ पर अप्रूव कर सकते हैं एंड इसको डिपॉजिट कर सकते हैं। सो अब सिंपली यहाँ पर आप इसको डिपॉजिट पर क्लिक करिए एंड यहाँ पर ट्रांजेक्शन को फाइनली कंप्लीट करिए और बहुत कम फीस के अंदर हमारे यहाँ पर काम हो चुका है।
अब दोस्तों जब आप एक बार यहाँ पर डिपॉजिट कर देते हो तो यहाँ पर आपके सामने कांग्रेट्स का मैसेज आता है। यहाँ पर बोला है कि आपको रैंडमली वन से लेकर ten x extra liquidity boost मिल सकता है। तो एक्स्ट्रा बूस्ट पर क्लिक करना, नो थैंक्स पर क्लिक मत करना, नहीं तो ये अपॉर्चुनिटी चली जाएगी, ठीक है। एंड एंड मे बी यहाँ पर जो हमें एक्स्ट्रा बूस्ट मिला है ये may be only forty eight hours के लिए एक्टिव रहेगा। तो मैंने इसको ट्राई नहीं किया है, फोर्टी एट आवर्स अभी हुए नहीं है, बट लेट्स सी, जैसा भी होगा टेलीग्राम पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। हमने यहाँ पर बूस्ट पर क्लिक करा, लेट्स सी देखते हैं कितना रैंडम बूस्ट यहाँ पर मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्लिक करना है किसी भी एक स्टैचू पे, यहाँ पर ज़्यूस का कोई भी एक स्टैचू इस टाइप का मैं यहाँ पर क्लिक कर सकता हूँ। एंड यहाँ पर जब मैं क्लिक करता हूँ तो लेट्स सी इन गेम पर मैं क्लिक करता हूँ एंड ऑलमोस्ट यहाँ पर टेन एक्स बूस्ट यहाँ पर मुझे मिला है, ठीक है। तो ऐसे ही रैंडमली आपको किसी भी कैरेक्टर पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर ट्वीट कर देना है, जस्ट फॉर्मेलिटी करनी है और वेरीफाइंग पर यहाँ पर चेक चल रहा है। तो ये जस्ट फॉर्मेलिटी है, कुछ वेरीफाई वेरीफाई नहीं करेगा ये, जस्ट आपको टेन एक्स बूस्ट अब मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको टेन एक्स बूस्ट मिल चुका है एंड इसको जस्ट आप क्रॉस कर सकते हैं एंड देख सकते हैं कि आपने कितना अमाउंट डिपॉजिट किया है। तो पेंडिंग में दिखा रहा है एंड पेंडिंग के बाद ही यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। थोड़ी देर में ट्रांजेक्शन प्रॉपरली कंप्लीट हो जाएगी एंड एक्सपीरियंस पॉइंट्स यहाँ पर अर्न होना चालू हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि सिक्स्थ मई को ये एंड होगा, तो क्या सिक्स्थ मई को वाकई में एंड होगा, इसके बारे में समझते हैं। तो सिक्स मई तक दोस्तों क्या है, इनका जो डिपॉजिट वाला कैंपेन है, अभी यहाँ पर जस्ट डिपॉजिट करना है और आपको लिक्विड, आपको एक्सपीरियंस पॉइंट्स अर्न होंगे। तो ये कैंपेन जो है ये सिक्स मई तक चलेगा। उसके बाद भी यूज़र एक्सपीरियंस पॉइंट्स को अर्न कर पाएंगे, लेकिन उसके बाद एक्सपीरियंस पॉइंट्स को अर्न करने के लिए जहाँ पर जैसे कि बताया हुआ है इस पोस्ट के अंदर, यूज़र को ट्रेड करना पड़ेगा एक्सचेंज पर, तभी यहाँ पर ये पॉइंट्स अर्न हो पाएंगे, ठीक है। एक और चीज़ है यहाँ पर, जो बूस्टेड रिवॉर्ड है अभी थ्री एक्स मिल रहा है, वो भी यहाँ पर लोअर हो जाएगा, हो सकता है वन एक्स हो जाए, हो सकता है वन पॉइंट फाइव एक्स हो जाए, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हो जाएगा सीन। एंड सिक्स्थ मई के बाद आप यहाँ पर अपना जो डिपॉजिट अमाउंट है उसको आप विड्रॉ कर सकते हो और उसके बाद यहाँ पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपके एक्सपीरियंस पॉइंट जो आपने अर्न करे हैं वो उतनी रहेंगे। अगर सिक्स मई से पहले आप विड्रॉ करते हो तो दोस्तों यहाँ पर जो भी आप अर्न करोगे वो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। सो होपफुली आपको समझ में आ चुका है गाइस। फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही है, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, न्यू प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and see you soon.